दोस्तों IGCAR यानी कि government of India department of atomic energy general services organisation में आ गई हैं वैकेंसियाँ। कितने पदों पर वैकेंसियाँ निकली हैं सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने जा रहा हूं। यहाँ पर IGCAR की OFFICIAL WEBSITE खुली हुई है। ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के आप इस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके यहाँ पर पहुँच सकते हैं। एडवर्टीज़मेंट देखिए पूरा खुला हुआ है, मैं आपको पूरा एडवर्टीज़मेंट बताऊंगा, साथ ही पूरा फॉर्म फिलअप करके दिखाऊंगा कि इसका फॉर्म किस तरीके से फिलअप करना है। फॉर्म इसका एक्सेल में है, ऑनलाइन फॉर्म नहीं है। एक्सेल में आपको डाउनलोड करके फिल करना है, फिल करके आपको इसको ईमेल करना है और कुछ इसकी बहुत ही खास जानकारियां हैं जो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। इस वेबसाइट पर पहुंचने के बाद आपको रिक्रूटमेंट सेक्शन में जाना है। जैसे ही रिक्रूटमेंट सेक्शन में आप क्लिक करेंगे, एडवर्टीजमेंट नंबर, पोस्ट और डिटेल आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी। एडवर्टीजमेंट नंबर यहाँ पर दिया हुआ G S O oblique zero one oblique two zero double two. अब यहाँ पर इसका पीडीएफ दिया हुआ है जो हमारा NOTIFICATION है, कास्ट सर्टिफिकेट है और यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म है। एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे, क्लिक here के टैब पर आएंगे, यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म पूरा देखने को मिल जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म किस तरीके से भरना है सब मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले बताता हूँ कि किसकी किसकी कितनी वैकेंसीज निकली हुई है। तो यहाँ पर देखिए एक टेबल खुली हुई है, यहाँ पर कितने तरीके की पोस्ट है ये सब यहाँ पर लिखा हुआ है। मेडिकल साइंटिस्ट ऑफिसर डी, डी और उसके बाद में officer C, technical officer, scientific assistant civil, nurse, scientific assistant B, pharmacist, technician और technician बी, इतने तरह के पदों पर यहाँ पर वैकेंसी निकली हुई है। ग्रुप ए की गजटेड पोस्ट है और ग्रुप बी की नॉन गजटेड पोस्ट है। गजटेड पोस्ट की जो पे लेवल है लेवल 11 का है, यानी कि 67,000 का यहाँ पर एंट्री पे है, जो बेसिक पे 67,000 का है। इसके बाद और भी अलाउंस आपके यहाँ पर लगेंगे। अब यहाँ पर मैं बता देता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है कि कौन इसमें अप्लाई कर सकता है। तो ये पूरी टेबल खुली हुई है, आप इस NOTIFICATION को डाउनलोड करके यहाँ पर देख सकते हैं। तो मेडिकल ऑफिसर के लिए M B B S plus M D होना चाहिए। इसी तरीके से मेडिकल ऑफिसर 2 के लिए भी M B B S plus D G O होना चाहिए। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं टेक्नीशियन ऑफिसर की, तो बी ई बी टेक होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में, जो कि सिविल की पोस्ट है। उसके बाद नर्सिंग का है तो ट्वेल्थ प्लस नर्सिंग में डिप्लोमा होना चाहिए 3 साल का, तो आप इसमें कर पाएंगे। साथ ही आपका वैलिड रजिस्ट्रेशन होना चाहिए nursing central state council of India से, या फिर आपने बीएससी नर्सिंग किया तो भी आप इसमें बिल्कुल भी अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद में पोस्ट है साइंटिफिक असिस्टेंट की। अगर आपने बीएससी किया हुआ है 60% के मार्क्स है रेडियोलॉजी में, या फिर 50% मार्क्स है बीएससी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से और 1 साल का डिप्लोमा है रेडियोलॉजी में, तो आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। साइंटिफिक असिस्टेंट बॉम्बे यानी कि बी में भी यही चीज़ है, डिप्लोमा होटल मैनेजमेंट में है, कैटरिंग में है, इलेक्ट्रिकल के लिए भी आपके तीन साल का डिप्लोमा है तो आप इसको बिल्कुल भी अप्लाई कर पाएंगे। सिविल में भी तीन साल का डिप्लोमा है, अप्लाई कर सकते हैं। तो यानी कि आपका तीन साल का डिप्लोमा है तो आप इलेक्ट्रिकल, सिविल, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फार्मासिस्ट का कोर्स किया है तो आप फार्मासिस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नर्सिंग का कोर्स किया है तो नर्सिंग की भी यहाँ पर वैकेंसी है। रेडियोलॉजी का किया है तो रेडियोलॉजी के लिए भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। सभी तरह की पोस्ट है, जो आपका क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग आपको पोस्ट को फिलअप करना है। फॉर्म किस तरीके से फिलअप करना है मैंने आपको बताया था कि इस फॉर्म को यहाँ पर डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद में इस फॉर्म पे फाइल में जा करके यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है और इसको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही इसको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में डाउनलोड करेंगे, यहाँ पर देखिए आप, ये फॉर्म खुल जाएगा। इसको आप इस तरीके से खोलेंगे, ये यहाँ पर एक्सेल में ओपन हो जाएगा। और एक्सेल में ओपन होने के बाद में यहाँ पर ये देखिए एक्सेल में ही ओपन हो रहा है, थोड़ा सा टाइम लेगा। इनेबल एडिटिंग के टैब पर आप यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए इनेबल एडिटिंग का टैब यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर आपको आ जाना है। यहाँ पर इनेबल एडिटिंग के टैब पे कर देंगे तो ये एडिटिंग इसकी इनेबल हो जाएगी। इसी फॉर्म को पूरा भरना है, फॉर्म को भर करके आपको भेजना है। कहाँ भेजना है सारी जानकारी मैं आपको दूंगा। उससे पहले मैं बता दूं कि जो भी लोग इस फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं उनको एक ईमेल आईडी की ज़रूरत होगी और अपनी ईमेल आईडी से इस फॉर्म को फिलअप कर देना है। फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको यहाँ फ़ोटो अटैच करनी है। फ़ोटो कैसे अटैच करनी है, आप यहाँ पर टैब पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर बो, बोलेगा कि इनेबल नहीं है कंटेंट, तो आपको यहाँ से कंटेंट इनेबल कर लेना है। जैसे आप कंटेंट इनेबल करेंगे तो यहाँ पर फ़ोटो आपका ऑप्शन आ जाएगा। तो इस तरीके से आप, मैं दिखा देता हूँ, इस तरीके से मेरा यहाँ पर ये फ़ोटो मैं कोई एक सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए फ़ोटो अपने आप यहाँ पर आ गई। इसी तरीके से पोस्ट का नाम भरना है, पोस्ट कोड भरना है और सारी जानकारी आपको यहाँ पर फिलअप कर लेनी है। एडवर्टीजमेंट नंबर आपके सामने दिया हुआ है। अपना नाम यहाँ पर ब्लॉक लेटर्स में इस तरीके से लिख देना है। मैं बता रहा हूँ कि ब्लॉक लेटर्स में लिखना है और इसको मैं कैप्स लॉक करके ब्लॉक लेटर्स में इस तरीके से लिख देता हूँ। फादर का नाम लिख देना है। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ से अपनी सेलेक्ट कर लेनी है इस तरीके से और यहाँ पर इस तरीके से डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। एज आपकी यहाँ पर कैलकुलेट होकर के आ जाएगी। मेल फीमेल सेलेक्ट कर लेना है। Marital status married and married आपको लिख देना है। मार्क कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं इस तरीके से। ये मोल ऑन चीक मैं लिख दे रहा हूँ और आपका जो भी है आप यहाँ पर एक्स वाई जेड कोई भी चीज़ आप यहाँ पर भर सकते हैं। एड्रेस आपको भर लेना है, जो आपका यहाँ पर करस्पॉन्डेंट एड्रेस एड्रेस है यहाँ पर आपको भर लेना है और उसके बाद में सिटी भर लेना है और उसके बाद में यहाँ पर स्टेट भर लेना है और पिन कोड जो भी है आपका इस तरीके से आपको फिलअप कर लेना है। ईमेल आपको भर जाना है और मोबाइल नंबर, अल्टर आधार नंबर भी आपको यहाँ पर भरना है। किस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, S C S T O B C, ये आपको यहाँ पर फिलअप कर लेना है। एक्स सर्विसमैन है या नहीं आपको लिख लेना है। यहाँ पर डोमिसाइल है जम्मू कश्मीर के, आपको बता देना है। Family member who died in 1984 riots, yes या नो के टैब पे आपको क्लिक कर लेना है। Belong to minority community, yes या नो के टैब पे आपको क्लिक करना है। अगर हैं तो आपको यहाँ पर सिंपली लिखना होगा। मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख और किस में भी आते हैं आप।
डिसेबिलिटी है कोई तो आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है यस या नो के टैब पे, और कौन सी डिसेबिलिटी है वो भी आपको बताना पड़ेगा। हाई स्कूल किस बोर्ड से किया है, कब पास किया, कितने मार्क्स थे आपके, मैक्सिमम मार्क्स में से कितने परसेंट आपके आए हैं, कितने साल का ड्यूरेशन था, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर भरनी पड़ेंगी। उसके बाद में कोई एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं, नहीं है तो आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। कोई रिलेटिव है आपका डीएसओ में यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी में, तो आप उसका यहाँ पर डिटेल दे सकते हैं, नहीं तो आपको ये पूरा फॉर्म इसी तरीके से भर देना है। यहाँ पर डिक्लेरेशन दे देना है और यहाँ पर फीस पेमेंट के लिए इस टैब पे क्लिक कर देना है। जैसे इस टैब पे क्लिक करेंगे आप, फीस पेमेंट के ऑप्शन पे आप यहाँ पर आ जाएंगे। जैसे ही आप आएंगे, I have read all the accept and condition, proceed के टैब पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर इंस्टीट्यूशन सेलेक्ट कर लेना है कि कौन सा आप इंस्टीट्यूशन किसको आप भर रहे हैं। यहाँ पर आपको टी फॉर तमिलनाडु यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ पर दिखाता हूँ आपको, तमिलनाडु सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को सेलेक्ट कर लेना है, गो के टैब पे क्लिक कर देना है। स्पेशल सेलेक्ट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, यहाँ पर आपको डिपार्टमेंट सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आपका डिपार्टमेंट जो है A E C S two Kalpakkam है, उसको सबमिट कर देना है। तो यहाँ पर आ गया पेमेंट कैटेगरी आपको सेलेक्ट कर लेना है, एप्लीकेशन फ़ीस देना है या फिर टर्म फीस देना है, तो एप्लीकेशन फ़ीस के टैब पे क्लिक कर देना है। एडवर्टीजमेंट नंबर आपको दे देना है, जो इसका एडवर्टीजमेंट नंबर है। एडवर्टीजमेंट नंबर मैंने आपको दिखाया था, मैं फिर से दिखा देता हूँ। इसका एडवर्टीजमेंट नंबर यहाँ पर ये दिया हुआ है, यही आपको यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद में आपको पोस्ट कोड भर लेना है, जैसे M zero one, T zero one, ये सब भर लेना है। किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो आपको यहाँ पर लिख लेना है। Name of candidate, date of birth, contact number, amount कितना आप दे रहे हैं, सौ, दो सौ, तीन सौ, ये आपको सेलेक्ट कर लेना है। रिमार्क लिख देना है, name, date of birth, mobile number, email ID, ये सब भर करके, कैप्चा भर करके आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही आपका पेमेंट लिंक एक्टिवेट हो जाएगा और आपका पेमेंट हो जाएगा स्टेट बैंक कलेक्ट के माध्यम से। पेमेंट होने के बाद में आपको क्या करना है कि इसका प्रिंट लेना है और प्रिंट लेकर के आपको कहाँ भेजना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको ग्यारह पेज नंबर पे जाना है, आपको भेजना है career R G career G S O at the rate I G C R dot G O dot in पर आपको भेज देना है, इसी का प्रिंट लेकर के। जो लोग M zero one, M zero four और टी जीरो वन पे भर रहे हैं वो लोग एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखिए ये आपको यहाँ पर ये भेजना पड़ेगा आपको। तो इसको भेजने के बाद में आपको यहाँ पर हार्ड कॉपी भी इसकी भेजनी पड़ेगी। कहाँ भेजना? Assistant personnel officer general service organisation Kalpakkam six zero three one zero two, speed post से भेजना है। पाँच दिन के अंदर अंदर, क्लोज डेट के पाँच दिन के अंदर ये पहुँच जाना चाहिए। तो ये था पूरा प्रोसीजर, आपको फॉर्म किस तरीके से भरना है। वीडियो कैसा लगा है वीडियो पे comment करके हमें जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए।